हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का चैनल 4exam Power में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास इंटर बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए Geography का यानी भूगोल का Question Bank, ठीक है। और ये जो Question Bank है ये 2021 में जो प्रश्न पूछे गए थे, है ना, आपके पिछले वर्ष जो फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन आए थे, उसी क्वेश्चन को हम लोग आज अच्छे से सोल्यूशन करने वाले हैं, है ना, उसका आंसर देखने वाले हैं। क्योंकि पिछले वर्ष का जो क्वेश्चन होता है उस Question Bank से जो है सो आपके फाइनल एग्जाम में कई प्रश्न आते हैं, ठीक है। आपके फाइनल परीक्षा में जो है सो पिछले वर्ष वाला जो प्रश्न है वो कई प्रश्न आते हैं, है ना, पूछे जाते हैं। तो जो है सो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये जो है सो वीडियो है, तो इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखिएगा, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में कम से कम पंद्रह से आ, मतलब मान लीजिए ऐसे दस से पंद्रह प्रश्न पक्का पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इसे आप एकदम रट लीजिएगा, ओके। अगर इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, तो आप उसे ज्वाइन करके आप वहां से आसानी से फ्री में पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो। तो चलिए कमाल के इस वीडियो को शुरू करते हैं, है ना। और जो है सो ये जो ये क्वेश्चन है ये 2021 का है और हम लोग 2022 वाला जो है सो हम लोग देख चुके हैं। तो उस वीडियो का जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप उसे भी देख लीजिएगा।
स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम है कि उनका तैयारी अच्छे से नहीं हुआ है, ठीक है। इसी स्थिति को देखते हुए हमारे अनुभवी शिक्षकों के द्वारा एक ऐसा पीडीएफ तैयार किया गया है कि आप अभी से पढ़ करके आप 90 प्लस ला सकते हो। इसका मैं 100% गारंटी देता हूँ, ठीक है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो उसका कुछ चार्जेस है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप एसएमएस करें seven two seven four eight double zero eight nine one पर।
ये सभी जो है सो निर्देश दिए हुए हैं, है ना। तो अगर आप पढ़ना चाहो तो आप इसे पढ़ सकते हो, ओके। देखिए ये जो है सो कुछ निर्देश हैं। तो चलिए हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन तक देखते हैं, है ना। तो पहला प्रश्न है, ट्रांस महाद्वीपीय स्टुअर्ट महामार्ग जोड़ता है। तो पहला का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, डार्विन से मेलबर्न को, ओके। क्वेश्चन नंबर अगला है, देखिएगा सेकेंड नंबर क्वेश्चन क्या है सो, ठीक है, पनामा नहर जोड़ती है। तो पनामा नहर जो जोड़ती है वो जोड़ती है प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से। इसका राइट आंसर है option number C. Next question है, विश्व के प्रमुख समुद्री पतन है। तो थ्री का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, विस्तृत पतन, ठीक है। अगला प्रश्न है चार नंबर क्वेश्चन, देखिएगा चौथा नंबर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित महाद्वीप में किससे विश्व व्यापार का सर्वाधिक प्रवाह होता है। तो चार का जो राइट आंसर है वह है option number C, Europe. Question number पाँच है, ओपेक का मुख्यालय कहाँ है? तो ओपेक का जो मुख्यालय है वो कहाँ है? तो पाँच का राइट आंसर है option number A Vienna. Next question है, झील के चारों ओर बसा गांव किस प्रतिरूप में आएगा? तो सिक्स का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी वृत्ताकार। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में कौन व्यावसायिक नगर है? तो सेवन का सही आंसर है option number C Beijing. Question number eight है, एट नंबर प्रश्न क्या है, उत्तर अटलांटिक मार्ग जोड़ता है। तो एट का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ये उत्तरी अमेरिका को यूरोप से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, यूरोप वासियों द्वारा अपने उपनिवेशों में किस प्रकार की कृषि का विकास किया था? तो नाइन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी रोपण कृषि। क्वेश्चन नंबर टेन है, खट्टे फलों की कृषि संबंधित है। तो मिश्रित कृषि से, रोपण कृषि से, भूमध्य सागरीय कृषि से, सहकारी कृषि से। तो टेन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी भूमध्य सागरीय कृषि से। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, संभववाद की अवधारणा में किस घटक को महत्वपूर्ण माना गया है? तो ग्यारह का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी ए एवं बी दोनों। ठीक है, ए एवं बी दोनों, यानी ए और बी दोनों। ओके, क्वेश्चन नंबर अगला है बारह नंबर, विश्व के सघन जनसंख्या क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र सम्मिलित नहीं है? तो बारह का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उत्तरी पूर्वी उत्तरी अमेरिका। ओके, क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में कौन एक जन स्थानांतरण का अपकर्ष कारक नहीं है? तो तेरह का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अनुकूल जलवायु। क्वेश्चन नंबर चौदह है, विश्व के किस देश की जनसंख्या सर्वाधिक है? ठीक है, तो चौदह का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी चीन का। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में कौन एकल कृषि नहीं है? तो जो एकल कृषि नहीं है वो कौन है निम्नलिखित में? तो पंद्रह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये मिश्रित कृषि। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में कौन रोपण फसल नहीं है? तो जो रोपण फसल नहीं है वो कौन है? तो इसका सही आंसर है option number B. Question number सत्रह है, विस्तृत व्यापारिक अनाज उत्पादक कृषि नहीं की जाती है। तो सेवनटीन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए पेरियरी क्षेत्र में। क्वेश्चन नंबर एटीन है, निम्नलिखित में कौन दूसरे उद्योगों के लिए कच्चा माल तैयार करता है? तो एटीन नंबर प्रश्न है ऑप्शन नंबर ए आधारभूत उद्योग। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, निम्नांकित में कौन तृतीयक क्रियाकलाप है? खेती, व्यापार, बुनाई, आखेट। तो तृतीयक क्रियाकलाप पूछ रहे हैं आपसे, है ना। तो नाइनटीन का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी व्यापार। व्यापार जो है वो क्या है? तो तृतीयक क्रियाकलाप है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, निम्नलिखित में कौन द्वितीयक क्रियाकलाप नहीं है? ठीक है, तो जो द्वितीयक क्रियाकलाप नहीं है वो कौन नहीं है? तो बीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये मछली पकड़ना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, निम्नलिखित में से कौन ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कौन है? Canberra, Addis Ababa, Beijing, Perth. तो 21 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर की कैनबरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का जनसंख्या घनत्व था तो कितना था? तो 22 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1106 व्यक्ति वर्ग किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर 23 है, भारत में पूर्व जनगणना पहली बार कब हुई थी? तो 23 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। ओके, क्वेश्चन नंबर 24 है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में नगरीय आबादी है तो कितनी है? तो 24 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर की इकतीस पॉइंट वन सिक्स प्रतिशत। ठीक है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन भारत में पुरुष प्रवास का मुख्य कारण है? तो 25 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी काम और रोजगार। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित राज्यों में किसका जीरो से छः आयु वर्ग में लिंगानुपात निम्नतम है? तो 26 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये हरियाणा का। क्वेश्चन नंबर 27 है 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किसमें नगरीय जनसंख्या का अनुपात सर्वाधिक है? तो 27 नंबर प्रश्न का जो राइट आंसर है वो है option number C Goa. Okay, question number 28 है सिंचित क्षेत्र में मृदा निम्नीकरण का प्रमुख कारण है। तो 28 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी मृदा लवणता। क्वेश्चन नंबर 29 है उच्च परिणाम और स्तर वाले अन्वेषण से संबंधित क्रियाकलापों को कहा जाता है। तो 29 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी पंचम क्रियाकलाप। ओके, क्वेश्चन नंबर 30 है उत्तर भारत में सिंचाई का मुख्य स्रोत कौन है? तो 31 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी तालाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित खनिजों में किसका आ, किसको भूरा हीरा कहा जाता है? लोह अयस्क को, अभ्रक को, मैंगनीज को, लिग्नाइट को, है ना। तो 31 का सही आंसर है option number C. Option number C क्या है? तो मैंगनीज को जो है सो भूरा हीरा कहा जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 32 है निम्नलिखित राज्यों में किसमें केगा नाभिकीय ऊर्जा केंद्र अवस्थित है? तो 32 का सही आंसर है option number C Karnataka. Question number 33 है बेलाडेला लौह अयस्क क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? तो 33 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी झारखंड में। ओके, क्वेश्चन नंबर 34 है केंदुझर मैग्नीज क्षेत्र स्थित है तो कहाँ है? तो 34 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी उड़ीसा में। क्वेश्चन नंबर 35 है निम्नलिखित में कौन ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है? तो 35 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी सौर ऊर्जा। ओके, क्वेश्चन नंबर 36 है हुगली औद्योगिक प्रदेश का केंद्र है।
तो 36 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए कोलकाता हावड़ा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, भारत में पहला रेडियो कार्यक्रम प्रसारित हुआ था। तो सैंतीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1923 में। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, भारतीय रेल की शुरुआत हुई। तो कब हुई भारतीय रेल की शुरुआत? तो अड़तीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ तिरपन में। ओके, क्वेश्चन नंबर चौ-, क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, है ना, कोची पतन अवस्थित है। तो कहाँ है कोची पतन अवस्थित? तो उनचालीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी तमिलनाडु में। ओके, क्वेश्चन नंबर चालीस है, जन, जलजन्य रोग है। तो चालीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी अतिसार में। जलजन्य जलजन्य रोग है तो अतिसार। ओके, क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, सर्वाधिक जनसंख्या वाला मेगालोपोलिस है। तो इकतालीस का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी क्या है? तो दिल्ली। इकतालीस का राइट आंसर है option number B. Question number बयालीस है, धारावी मिलन बस्ती स्थित है। तो बयालीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी मुंबई में। ओके, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, निम्नलिखित में कौन मानव और पर्यावरण के बीच अन्योन्य क्रिया का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है? तो 43 का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी प्रौद्योगिकी। क्वेश्चन नंबर 44 है, है ना, देखिएगा चौवालीस नंबर प्रश्न, नियतिवाद संकल्पना में किस घटक को महत्वपूर्ण माना गया है? तो चौवालीस का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, निम्नलिखित में कौन रोपण फसल नहीं है? तो पैंतालीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी गेहूं। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, निम्नलिखित में कौन प्राथमिक क्रियाकलाप है? खेती, व्यापार, बुनाई, जूट उत्पादक। तो जो प्राथमिक क्रियाकलाप है वो कौन है? तो छियालीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए खेती। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस स्वेज नहर जोड़ती है। तो 47 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी लाल सागर को भूमध्य सागर से। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ओके, अगला प्रश्न है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है तो कहाँ है? तो 48 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पश्चिम बंगाल में। क्वेश्चन नंबर 49 है, नदी के सहारे बसा गांव किस प्रतिरूप में आएगा? तो 49 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी रेखीय में। ओके, क्वेश्चन नंबर 50 है, 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की जनसंख्या का घनत्व सबसे कम है? तो 50 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर की अरुणाचल प्रदेश का। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या थी तो कितनी थी? इक्यावन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ये दस point four one crore. Okay, question number 52 है, निम्नलिखित राज्यों में से किसकी जनसंख्या सर्वाधिक है? तो बावन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये उत्तर प्रदेश का। ओके, बावन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ये। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, हॉर्टिकल्चर संबंधित है फल से, अन्न से, दाल से, फल एवं सब्जी से।
तो 53 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, फल एवं सब्जी से। हॉर्टिकल्चर संबंधित है किससे? तो फल एवं सब्जी से। ओके, क्वेश्चन नंबर चौवन है, शुष्क क्षेत्रों में मृदा अपरदन का मुख्य कारण है। तो चौवन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वायु अपरदन। क्वेश्चन नंबर पचपन है, दक्षिण भारत में सिंचाई का मुख्य स्रोत कौन है? तो पचपन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, नहर। ओके, क्वेश्चन नंबर छप्पन है, तारापुर नाभिकीय ऊर्जा केंद्र अवस्थित है। तो कहाँ है ये तारापुर नाभिकीय ऊर्जा केंद्र? ये जो अवस्थित है ये है इसका राइट आंसर है option number B. Okay, option number B Maharashtra में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अगला क्या है, नोआमुंडी लौह अयस्क क्षेत्र स्थित है। तो कहाँ है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, झारखंड में। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, भारत में हरित क्रांति शुरू हुई थी। तो भारत में जो हरित क्रांति शुरू हुई थी वो कब हुई थी? तो अंठावन का राइट आंसर है option number B. Option number B क्या है? तो 1960 के दशक में। ठीक है, अंठावन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 1960 के दशक में। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, कोलकाता पतन स्थित है। ठीक है, तो कोलकाता पतन जो स्थित है वो कहाँ है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 1980 के, सॉरी ऑप्शन नंबर डी क्या है? पश्चिम बंगाल में। ओके, क्वेश्चन नंबर साठ है, निम्नलिखित रोगों में से कौन वायुजन्य नहीं है? तो साठ का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अतिसार। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, ब्राजील के कॉफ़ी क्षेत्र को क्या कहा जाता है? फेंजेडा, एंजेडा, मिल्पा, लंदांग। तो इकसठ का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर की फेंजेडा। ओके, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है सिक्सटी टू नंबर, है ना, देखिएगा प्रश्न क्या है। सो बासठ नंबर, मणिपाल सॉफ्टवेयर तकनीक पार्क अवस्थित है, तो कहाँ है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कर्नाटक में। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, निम्नलिखित में से सर्वाधिक प्रदेश प्रदूषित नदी कौन है? ठीक है, ठीक है, प्रदूषित नदी, ओके, कौन है निम्नलिखित में से सर्वाधिक प्रदूषित नदी? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, तो इसका राइट आंसर है option number D, Yamuna. Question number next है, निम्नलिखित में कौन पश्चिम भारत की नदी बेसिन है? तो 64 का राइट आंसर है option number A, Mahi basin. Question number 65 है, सबसे महत्वपूर्ण जूट उत्पादक क्षेत्र है। तो 65 का राइट आंसर है option number A, Ganga delta. Question number अगला है, बाबा बुदन पहाड़ी है, तो कहाँ है बाबा बुदन पहाड़ी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कर्नाटक में। ओके, क्वेश्चन नंबर अगला है ठीक है, देखिएगा अगला प्रश्न क्या है, सो निम्नलिखित राज्यों में कौन गोंडवान कोयला के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर है option number D Jharkhand. Next question है, जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है, है ना? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जलवायु। ओके, क्वेश्चन नंबर 69 है, औद्योगिकरण से कौन सा प्रदूषण होता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। ठीक है, यानी जल प्रदूषण भी, वायु प्रदूषण भी और ध्वनि प्रदूषण भी। पचास सत्तर नंबर क्वेश्चन है, हथकरघा उद्योग है। तो सत्तर का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी कुटीर उद्योग। ओके, तो आज के लिए है फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय। यहाँ पे आपको जो है सो आंसर मिल जाते हैं। ठीक है, हम लोग टोटल सत्तर प्रश्न देखें, सत्तर प्रश्न का जो है आंसर है वो यहाँ पे है, है ना। तो इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम को आप ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।
आपका फाइनल परीक्षा काफ़ी करीब आ चुका है और काफ़ी स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम है कि उनका तैयारी अच्छे से नहीं हुआ है, ठीक है। इसी स्थिति को देखते हुए हमारे अनुभवी शिक्षकों के द्वारा एक ऐसा पीडीएफ तैयार किया गया है कि आप अभी से पढ़ करके आप 90 प्लस ला सकते हो। इसका मैं 100% गारंटी देता हूँ, ठीक है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो उसका कुछ चार्जेस है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप एसएमएस करें seven two seven four eight double zero eight nine one पर।